गुड मॉर्निंग हमारे जितने भी व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, सबको मेरी तरफ से एडवांस में ईद की ढेर सारी मुबारकबाद आप लोगों को। इस वीडियो के जो हमारा मेन टॉपिक रहेगा वो रहेगा वाया Maldives को लेकर और वाया Bahrain को लेकर। इन दो जगहों से अगर आप अभी या फिर ईद के बाद ट्रैवल करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपका कन्फ्यूज़न कम करूंगा, आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा और जो नई अपडेट है, नई गाइडलाइन है, उसको आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरीके से आप वाया Maldives और वाया Bahrain ट्रैवल कर सकते हो, क्या एक्सपेंस रहेगा, किस तरीके से टिकट बुक करने हैं, क्या क्या नई अपडेट है, सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको छोटी सी कुछ एक चीज़ बता देता हूं। अगर आप नई अपडेट जानना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि ट्रैवलिंग की नई अपडेट क्या है, जिस कंट्री के थ्रू आप ट्रैवल कर रहे हो, तो आपको ऑनलाइन उन प्लेटफॉर्म पर आ जाना है जहां से आप टिकट बुकिंग कर सकते हो, या फिर आपको किसी ऐसी एजेंसी में जाना है जिसमें टिकट बुकिंग टिकट बुकिंग होती है। तो वो आपके जो भी नई गाइडलाइंस होती है, जो भी नई अपडेट होती है, सबसे पहले इन्हीं साइटों पर अपडेट होती है या फिर इन्हीं एजेंसियों में पहुंचती है। क्योंकि ट्रैवल जितनी भी एजेंसियां हैं, जो भी जिनके भी एयरक्राफ्ट है, वो सबसे पहले ट्रैवल एजेंसियों को और जहां से ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं उनको अपडेट देते हैं। तो मैं आपको ऐसी ही एक साइट से आज वाया Bahrain और Maldives के बारे में क्या क्या कंडीशन है इंडियंस के लिए, वो आपको आज इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस सब प्रोसेस के लिए मैं जिस वेबसाइट का यूज़ करने वाला हूं उसका नाम है we go. We go को मैं पहले भी काफ़ी बार यूज़ कर चुका हूं, काफ़ी अच्छी वेबसाइट है। यहां पर आप होटल और फ्लाइट आसानी से बुक कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो में दो टॉपिक पे हम बात करेंगे, एक है Bahrain, एक है Maldives. तो पहले Bahrain के लिए देख लेते हैं। मैं हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहां पर मैं India to Bahrain पहले देख लेते हैं, ठीक है। I N D India यहां से डाल देता हूं, ओके, इंडिया न्यू दिल्ली, और यहां से Bahrain बी एच ए। तो यहां से आपको Bahrain का भी टिकट का प्राइस भी मैं आपको दिखा दूंगा और यहां से आपको जो अपडेट है Bahrain में एंट्री लेने के लिए वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। यहां से मैं 21 तारीख डाल लेता हूं और सर्च पर क्लिक करता हूं। सर्च पर क्लिक करने के बाद में वेबसाइट हमारे सामने ओपन हो जाएगी और जो फ्लाइटें अवेलेबल है उनको ये हमारे सामने शो कर देगी। तो कौन कौन सी फ्लाइट अवेलेबल है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। एयर इंडिया अवेलेबल है इंडिया से Bahrain जाने के लिए। आपको जो दूसरी एयरलाइंस मिल जाएगी वो है कतर एयरलाइंस मिल जाएगी, कनेक्टिंग है, कतर एयरलाइंस है यहाँ पर। एमिरेट्स भी आपको मिल जाएगी, वो भी कनेक्टिंग फ्लाइट है। तो रेट आप देख सकते हो अट्ठाईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, इस टाइप के रेट आपको मिल जाएंगे। लेकिन रेट अभी छोड़ देते हैं, और यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे ही इस वीगो वेबसाइट पर आओगे और यहाँ पर आपको इस तरीके का एक डिस्क्लेमर देखने को मिल जाएगा। इस डिस्क्लेमर इस डिस्क्लेमर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, यहाँ पर रीड मोर का बटन है, तो रीड मोर पर आपको जस्ट क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे एक सर्कुलर आपके सामने ओपन होगा। इस सर्कुलर में कुछ अपडेट्स लिखी हुई है, वो अपडेट्स जान लेना आपके लिए काफ़ी जरूर है, जरू, जरूरी है। ये जो सर्कुलर है ये जारी हुआ है इस महीने की पाँच तारीख है, यानी कि पाँच मई 2021 में। और यहाँ पर जो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है Bahrain फिलहाल visa on arrival facility started, यानी कि जो वीज़ा ऑन अराइवल की फैसिलिटी बीच में Bahrain ने बंद कर दी थी वो फिलहाल स्टार्ट है। ठीक है, कुछ कंट्री बंद है, सस्पेंड की हुई है Bahrain ने, वो लोग नहीं जा सकते, तो उनसे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें अपने लिए देखना है। तो हमें आना है नीचे। अगर आप इंडिया से सऊदी अरब में, Bahrain में जा रहे हो तो आपके पास में 48 घंटे वैलिड वाला पीसीआर टेस्ट होना चाहिए, जिसमें आपके पेपर में क्यूआर कोड भी अवेलेबल होना चाहिए। यहाँ पर ये साफ-साफ लिखा हुआ है। बाकी अगर आपका एयरपोर्ट पर पीसीआर टेस्ट होता है और आपको आइसोलेशन किया जाता है तो उसका जो एक्सपेंस है, उसका जो खर्चा है वो आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा। तो ये है इंडिया से Bahrain जाने के लिए जो अपडेट है वो ये है। ठीक है, अब हम यहाँ से देखते हैं Bahrain से सऊदी अरब जाने के लिए क्या अपडेट है। ठीक है, तो मैं यहाँ से इसको बी ए एच Bahrain कर देता हूँ और यहाँ से मैं इसको दम्माम कर देता हूँ। ठीक है, दम्माम, और यहाँ से मैं इसको डेट को कर देता हूँ तीस, तीस तारीख में यहाँ से कर देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, और सर्च पर जस्ट क्लिक कर देते हैं। तो इंडिया से Bahrain में आप पहुँच चुके हो, अब आपको Bahrain से सऊदी अरब में जाना है। तो यहाँ से हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम फ्लाइट्स के जो रेट हैं जो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको जो फ्लाइट मिलेंगी Bahrain से सऊदी अरब जाने के लिए वो है सलामा एयरलाइंस मिल जाएगी, गल्फ एयरलाइंस मिल जाएगी, फ्लाई दुबई मिल जाएगी, और यहाँ पर फ्लाई नाइस भी आपको मिल जाएगी, एतिहाद आपको मिल जाएगी। काफ़ी सारी एयरलाइंस है जो Bahrain से सऊदी अरब में जा रही हैं और इनका टिकट प्राइस भी बहुत कम है, बारह हज़ार, बाईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार, यानी कि बीस से पच्चीस हज़ार में आपको अच्छी फ़्लाइट मिल जाएगी। फ्लाइट से रिगार्डिंग आपको एक चीज़ जरूर बोलूंगा, जब भी आप फ्लाइट बुक कर रहे हो ये बात आप मेरी हमेशा ध्यान रखना, रिफंडेबल आपको टिकट बाई करना है। अगर शेड्यूल में कोई भी इशू होता है, शेड्यूल में कोई भी मसला होता है तो आपका पैसा वापस आ जाएगा उस, उस, उस अकाउंट में जिस अकाउंट से आप टिकट बाई कर रहे हो। अगर आप रिफंडेबल टिकट बाई नहीं करते हो तो आपका पैसा समझो गया। ठीक है, अगर फ्लाइट का शेड्यूल चेंज हो जाता है तो। खैर, हम यहाँ पर आ चुके हैं। अब हम जो नई एडवाइजरी है, जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में देख लेते हैं। तो Bahrain से सऊदी अरब जाने के लिए इंडियंस को किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इंडियंस, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, नेपाली सब के लिए यही जो सर्कुलर है वो काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं रीड मोर पर क्लिक करता हूँ। रीड मोर पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने सर्कुलर ओपन हो चुका है और ये Bahrain से सऊदी अरब जाने के लिए जो सर्कुलर जारी हुआ था ये है आठ तारीख तीसरा महीने का, यानी कि आठ मार्च तीसरे महीने में आ, ये सर्कुलर जारी हुआ था, ठीक है। तो यहाँ से पैसेंजर Bahrain के लिए जो passenger are not allowed to enter है उसके लिए यहाँ पर एक लिस्ट दी गई है। ये लिस्ट के जो लोग हैं उनके लिए जाना ममनू है, बैन है, तो इसको हम छोड़ देते हैं और हम चलते हैं रेजिडेंस पे। तो यहाँ पर मैं रेजिडेंस पर आ चुका हूँ और यहाँ से देखिए आप रेजिडेंस ऑफ सऊदी अरब, तो हमने इसी का देखना है, रेजिडेंस ऑफ सऊदी अरब का ही हमने देखना है क्योंकि हम लोग सऊदी में रेजिडेंस है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से देखिए residence of Saudi Arab, residence के रेजिडेंस को अगर सऊदी अरब में जाना है तो उसके लिए क्या कंडीशन है वाया Bahrain के लिए, आपके पास में exit reentry visa, work visa, residence visa, family visit visa issued by Saudi Arab. तो इनमें से कोई भी वीज़ा अगर आपके पास में है, आपका वीज़ा वैलिड है, तो आप Bahrain में चौदह दिन क्वारंटीन होके सऊदी अरब में जा सकते हो। यहाँ पर ये साफ साफ लिखा हुआ है, आपको चौदह दिन क्वारंटीन भी होना पड़ेगा। और अब बात कर लेते हैं जो पीसीआर टेस्ट है उसके बारे में। तो अगर आप Bahrain से सऊदी अरब में जा तो आपके पास में बहत्तर घंटे वैलिड वाला पीसीआर टेस्ट आपके पास में होना चाहिए, उससे आपका काम हो जाएगा। यहाँ पर आपको अड़तालीस घंटे वाला नहीं चाहिए, यहाँ पर आपका बहत्तर घंटे वाला भी काम कर देगा, ठीक है। तो ये अपडेट हो गई अगर आप इंडिया से Bahrain जा रहे हो और Bahrain से सऊदी अरब जा रहे हो, ठीक है। तो ये उसके लिए अपडेट हो गई। उसमें कुछ और चीज़ भी इंक्लूड है, वो भी बता देता हूँ मैं आपको। फ्लाइट का बारे में सारी चीज़ें मैंने आपकी कंप्लीट कर दी। आपके पास में सफिशेंट बैलेंस होना चाहिए, 300 से 500 डॉलर के बीच में आपके पास में कैश होना चाहिए जरूर, या फिर आप बैंक स्टेटमेंट दिखा सकते हो कि आपकी बैंक अकाउंट में इतना बैलेंस है। बाकी आपके पास में होटल की बुकिंग ऑनलाइन होनी चाहिए, वो मैंडेटरी है, तो वो भी आप ऑलरेडी पहले ही करके रख सकते हो। अब हम चलते हैं अपनी सेकंड अपडेट की तरफ। सेकंड अपडेट है हमारी वाया Maldives कैसे आप सऊदी अरब में जाएंगे। तो इंडिया से Maldives अगर आप जाते हो तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, आसानी से आप टिकट बुक करें, पीसीआर रिपोर्ट साथ में लें और आप जा सकते हैं। लेकिन उसके लिए भी आपके पास में सफिशेंट बैलेंस होना चाहिए, 300 से 500 डॉलर, होटल की बुकिंग होनी चाहिए और बाकी का सेम प्रोसेस है। चलिए मैं आपको एक बार फ्लाइट वगैरह भी दिखा देता हूं और क्या प्रोसीजर रहेगा वो भी एक बार आपको दिखा देता हूं। तो मैं यहां से सेलेक्ट कर लेता हूं Maldives, M A L D I V E S. तो Maldives यहां पर मैंने डाल दिया। अब मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ दम्माम। दम्माम यहाँ पर ऑलरेडी सेलेक्ट है और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ डेट ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट मई हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं फ्राइडे और सर्च पर क्लिक करते हैं। इंडिया से सऊदी अरब, इंडिया से Maldives में आप आसानी से आ जाओगे। Maldives में चौदह दिन क्वारंटीन होगा, आप सऊदी अरब कैसे जाओगे, उसके लिए क्या प्रोसीजर है, क्या डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होना चाहिए, वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए, जो सबसे पहले फ्लाइट देख लेते हैं, कौन सी फ्लाइट आपको Maldives से सऊदी अरब में जाने के लिए मिल जाएगी, उनका रेट क्या रहेगा, क्या प्राइस रहेगा, तो उसके बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर ओमान एयरलाइंस आपको मिल जाएगी अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार, चौंतीस हज़ार, इतने का इनका टिकट है। फ्लाई दुबई आपको मिल जाती है, कतर एयरवेज आपको मिल जाती है और ये कंफर्म फ्लाइट होती हैं। आप इनकी जो ईमेल है उसमें आपको आप ईमेल सेंड कर सकते हो इनको और कंफर्मेशन ले सकते हो कि क्या Maldives से सऊदी अरब हम इस डेट में जा सकते हैं, तो उनका रिप्लाई आपको आ जाएगा, वो आपको बता देंगे कि हाँ आप जा सकते हो या नहीं। लेकिन जो वीगो वेबसाइट है ये कम से कम सौ से डेढ़ सौ फ्लाइट्स को सर्च करता है और सर्च करके जो मेन रिजल्ट है वो आपको ला करके देता है कि ये फ्लाइट अवेलेबल है, आप इनको बुक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फ्लाइट का टिकट आपको रिफंडेबल बुक करना है, ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है। तो यहाँ से आपको ओमान एयरलाइंस और ये सब एयरलाइंस मिल जाती हैं, आप आसानी से बुक कर सकते हो, ठीक है। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको Maldives से दम्माम के लिए। अब हम यहाँ से इसका भी सर्कुलर पढ़ लेते हैं कि किन किन चीज़ों की हमको ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर सर्कुलर दिया गया है, रीड मोर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको सर्कुलर पढ़ लेना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर ये सर्कुलर अभी मैंने आपको बताया कि ये आठ में जारी हुआ है और यहाँ पर जो बाकी की जो डिटेल है वो बिल्कुल सेम है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ इसको थोड़ा नीचे लेते हैं हम और फिर आपको मैं यहाँ से दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये residence residence of Saudi Arab, तो रेजिडेंस ऑफ सऊदी अरब के लिए अगर आप Maldives से सऊदी अरब में जा रहे हो तो आपके पास में exit re entry visa, residence visa, visit visa issuing by Saudi Arab, कोई भी वीज़ा आपके पास में हो तो चलेगा, कोई इशू नहीं है। उसके बाद में आपको चौदह दिन Bahrain के अंदर, चौदह दिन आपको Maldives के अंदर क्वारंटीन होना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। और आपकी जो कोरोना वायरस की रिपोर्ट है वो आपकी बहत्तर घंटे वाली होनी चाहिए, उसके बारे में भी आप यहाँ पर देख सकते हो। आपका जो पीसीआर टेस्ट है वो बहत्तर घंटे वाला होना चाहिए। तो इस तरीके से आप आसानी से वाया Bahrain और वाया Maldives अभी भी सऊदी अरब में ट्रैवल कर सकते हो। वाया Maldives के लिए मैं एक छोटी सी चीज़ आपको जरूर कहूँगा, आपको आइसलैंड में रिजोर्ट बुक कर लेने हैं, होटल बुक करने में थोड़ा इशू जरूर आ रहा है, लेकिन आप सऊदी अरब में आ सकते हो अगर आपको आना है, आपने डिसाइड कर लिया है, ठीक है। एक और लेटेस्ट अपडेट आई थी, उसके बारे में मैंने वीडियो बना दी थी, वो आप देख सकते हो। अगर आपकी वैक्सीन नहीं लगी हुई है तो आप किस तरीके से आ सकते हो। तो बस यही कुछ छोटी सी अपडेट थी जो आपके साथ में शेयर करनी थी, आपका जो कंफ्यूजन था उसको दूर करना था। अगर आपका कोई भी सवाल हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी आप मुझसे पूछना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो, पूछ सकते हो। और मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को शेयर भी कर सकते हो।